अब हम इस प्रसने वाली के जो बांकी प्रसने जो छूट गया थे उनको देख लेते तो प्रसने करमांग 11 से चुड़ गया था तो प्रसने करमांग 11 से सुरू करते हैं सुर्जीत पंजाब नेशनल बैंक में कितना धन जमा करें कि 5% वार्सिक ब्याज की दर से उसे 2 वर्स में 6,615 रुपया प्राप्त हो मतलब क्या है दो वर्स में इसको प्राप्त होना है तो मतलब ये ब्याज की रासी है तो मतलब आपको समझ में आ रहा है कि ये क्या है ये एक मीसरधन है पर यहां पर देखो कहीं बे भी मुल्धन नहीं दिया है तो हमें क्या ग्याद करना है इस बार मुल्धन ग्याद करना है अभी तक हमने ऐसे एक भी प्रस्न नहीं बनाया है जिसमें हमें मुल्धन ग्याद करना हो जिसमें हमें दर ग्याद करना हो जिसमें हमें समय ग्याद करना है तो यहाँ पे क्या क्या दिया है मिस्रधन दिया है लिख लो आप मिस्रधन मिस्रधन को किस से दर्स आते हैं A से तो मिस्रधन मिस्रधन को A से दर्स आ रहे हैं और मिस्रधन कितना है 6,615 रूपे तो यह मिस्रधन है और क्या दिया हुआ है दर दिया हुआ है दर को R से दर्स और ये है 5 प्रतिसत समय दिया है हाँ समय दिया हुआ है तो समय को या तो N से दर्स आते हैं या फिर T से था हम यहाँ पर T से दर्स आते हैं T मतलब टाइम और ये है दोवर क्या मुल्धन दिया है नहीं तो हमें क्या करना है मुल्धन ग्याद करना है मुल्धन को P से दर्स आते हैं और यही हमें ग्याद करना है अब सुत्र क्या है तो सुत्र रख लेते हैं तो सुत्र रखेंगे मिस्रधन का क्योंकि यहां पर मिस्रधन का मान दिया हुआ है तो सुत्र मिस्रधन क्या है A बराबर P 1 प्लस R अपान 100 और यह है T अब हम यहाँ पे सुत्रवे मा लगते हैं तो A कामान कितना है देखो A कामान 6,615 तो यहाँ पे है इसके बदाद बराबर लगा हुआ है बराबर के बाद क्या है? P है P कामान दिया है क्या है? नहीं तो P को यो का दो लिख लेते हैं फिर R का अंदर देखो 1 demographics फिर R प्लस फिर R का मान कितना है 5 तो यह हो गया 5 और यह हो गया 100 और T का मान कितना है 2 तो यह हो गया यहां पे हमने पूरए मानों को put up कर लिया अब आगे देखते हैं तो यह है 6615 और यहां पे P है तो P को चलो पहले इसको हल कर लेते हैं तो ये 1 ये हो जाएगा 5 एकम और ये 5 20 हम 21 यहाँ पे एक बार में कटा है तो 20 हम 20, 20 हम 20 आपको लगुत्तम निकालना तो आता ही होगा तो आप लगुत्तम निकालके देख लेना इससे पहले वाले पार्ट में मैं लगुत्तम को निकालके भी बताएं कैसे ये निकाला जाता है ठीक है आगे बढ़ते हैं 6615 अब ये जो है देखो P है P का मान हमें ग्याद करना है मतलब मुल्धन हमें ग्याद करना है तो ये वाले मान को क्या करेंगे इस पार लाएंगे तो ये हो जाएगा पहले इसको पहले और थोड़ा अलग कर लेते हैं ठीक है तो ये 21 बटे 20 और ये 21 बटे 20 ऐसा हो जाएगा अब हम 615 बराबर इन दोनों का गुड़ा कर देते हैं तो ये हो गया 21 गुड़ी दिकी 441 और 20 और 20 कितना हो गया 400 गुड़ी दिकी पी है पी को यहाँ पे रखो अब यहाँ पे देखो ये वाला मान यहाँ पे चला जाएगा नीचे से है तो तीरिया गुड़ा होके उपर चला गया और ये वाला मान तीरिया गुड़ा होके नीचे आ गया तो यहाँ पे लिखो 6615 गुडीद यह उपपर चला गया तो यह हो गया 400 उपपर में गया और यह उपपर वालामान नीचे आ गया तो क्या होगी यह 441 और यहाँ पर क्या बचा पी यह एकम और यह 15 बार में कड़ जाता है तो 1560 तो बचा क्या हमारे पास चलो पहले लिख लेते हैं 15 गुडीद 400 बराबर पी तो यह हो गया 15 चौक 60 और यह हो गया 2 जिलो तो पी बराबर कितना निकला 6000 उपए मतलब मुल्धन कितना आया 6000 तो यहाँ पर लिखो अता अता पंजाब नेशनल बैंक में यह आपके लिखो अता सूर्जीत अता सूर्जीत द्वारा 6000 रुपिये जमा किये तो 6000 आपका क्या निकल गया मुल्धन यह आपका एंसर है तो यह आपको समझ में आया इस तरह से यह बनता है मुल्धन इस तरह से निकाला जाता है इसी तरह से सेम प्रस्नकरमांग 12 बनेगा प्रस्नकरमांग 12 जो है उसमें आपको क्या कहा गया है कि अधवार्सी गर्णा अधवार्सी गर्णा मैं प्रस्नकरमांग 6 में बता दिया हूँ कि अधवार्सी गर्णा कैसे करते है तो आप सेम प्रस्नकरमांग 6 की तरह अध्वारसी गरना करना उसके बाद जो सुत्र लगाओगे वो सुत्र लगाने के बाद सेम जैसे ये वाला सुत्र लगा है इसी तरह से सुत्र लगाने के बाद पूरामान इसी तरह से हल करके निकालना है ठीक है तो प्रस्नक्रमांग 12 भी आप रोगों से बन जाएगा अब प्रस्नक्रमांग 13 आते हैं तो प्रस्नक्रमांग 13 में है कबीर ने मोटर साइकिल खरीदने हित्तु इंडियन बैंक से 15600 रुपे उधाल लिए तो बैंक द्वारा निर्धारित ब्याज की दर गयात किजिए हमें क्या निकालना है ब्याज की दर मतलब प्रतिसत तो यहाँ पे देखो उधाल लिए मतलब उधाल लेने माली रासी कितने है 15600 मतलब ये मूल धन है और उस पे ब्याज मिलने के बाद मतलब तीन वर्स बाद मतलब क्या होगा है मतलब ब्याज ही लगा होगा तभी तो तीन वर्स बाद वो 17576 हुआ होगा तो लोटा है तो ये मिस्रधन हो गया और हमें निकालना क्या है ब्याज की दर, तो ब्याज की दर हमें निकलना है, तो इसको कैसे निकाल लेंगे, तो इसको भी वैसी, जैसे हमने पहले रहल किया थो वैसी, तो आपका मीस्रधन में डायक्टर दीकर रहा हूं, मीस्रधन को इसे दर साह, ये मतलब हमाउंट, तो मीस्रधन है, 17,576 और दर तो दिया नहीं है तो पहले समय लिख रहे हैं समय को T से दर साते हैं तो T है तीन वर्ष और दर हमें ग्यात करना है सुत्र लगा दो सुत्र क्या है अपका A बराबर P 1 प्लस R अपान 100 और यह T अब यहाँ पर मान रखते जाओ A का मान क्या है तो 17,576 P का मान कितना है 15,625 1 प्लस R का मान तो दिया नहीं तो जो कतो लिको और T का मान कितना है तीन वर्ष तो यह हो गया तीन वर्ष अब यहाँ पर 17,576 यह वाला दोनों बराबर बराबर यह वाला गुड़ा में है तो यह नीचे आ रहे है कि तीरिया गुड़ा हो कित यह आगए 15,625 अब बचा क्या उस पर 1 प्लस R अपान हंड्रेड का तीन घात तो यह हमारे पास बचा है बाकी को बगल में देखते हैं तो यहाँ पर देखो 15,576 और यह सारी 17,576 और 15,625 तो यह 25 गुड़िद 25 गुड़िद 25 मतलब तीन बार 25 पचीस पचीस का गुड़ा करने पर 15,625 आता है और यह जो है यह इससे एक बढ़ जाएगा ठीक यह यह 25 अदिससे एक बढ़ेगा तीक है कितने हो जाएगा 26,26 तो 26 गुड़िद 26 और 26 करने पर यह 17,576 आएगा तो यहाँ पे लिखो तो यह हो गया 26 का 3 घात हो जाएगा और यह 25 का 3 घात हो जाएगा तो 26 का 3 घात और यह 25 का 3 घात बन गया और यह हो गया 1 प्लस आर यह 100 और 3 इसको ऐसे लिख सकते हैं 26 बटे 25 दोनों का घात 3 तो यह हो गया 26 25 अब यहाँ पर देखो यहाँ भी तीन है यहाँ भी तीन है दोनों समाल है और दोनों घात में है तो दोनों क्या होगा तीन दिन होके देखो यह बराबर की इस पार है और यह बराबर की इस पार तो ये घात और ये घात कर गया तो बचा क्या भावा हमारे चबीस बटे पचीस और यहाँ पे बचा 1 पलस आर अपान 100 फिर यहाँ पे देखो इसको लगुत्तम वाले नियम से निकाल लेते हैं तो लगुत्तम आया नीचे में 25 यह 25 का उपर नीचे दोनों में गुड़ा जी तो मैं डाइक लिक है हाँ पच्छीस ये पच्छीस उपर चला जाएगा तो 26 माइनस पच्छीस पराबर आर अपान हंड्रेड उसके बाद आगे हल करते हैं तो ये हो गया उपर में एक बच्छा एक बटे पच्छीस और यहाँ पर बच्छा आर बटे 100 फिर ये जो है ये उपर चला जाएगा तीलिया गुड़ा गुरूप में तो एक गुड़ित 100 पटे पच्छीस और यह आर तो पच्छीस से कहाँ पच्छीस चोप तो आर बराबर 4 प्रतिसत ये क्या है आपका एंसर है तो आर कमान आ गया 4 प्रतिसत ठीक इस तरह से ये बने तो आप लोग प्रस्नकरमांग 14 को बना के देख लेना ठीक है आगे बढ़ते हैं प्रस्नकरमांग 15 जो है वो प्रस्नकरमांग 16 की तरह बनेगा लेकिन मैं प्रस्नकरमांग 15 है वो सरल है तो 16 को देखते हैं क्योंकि कुछ लोग कहना है कि 16 थोड़ा टफ है तो उसी को बता तो मैं इसलिए आप लोग को थोड़ा टफ वाला प्रस्न बता रहा हूं भारती स्टेड बैंग में अहमत वो उसके जमा धन 46,875 पर 8% ब्याज की दर से 5,853 ब्याज प्राप्त हुआ यदि बैंग द्वारा ब्याज की गड़ना अधवार्सिक की गई हो तो समय बताईए तो जो जो दिया है उसको पहले लिख लेते हैं तो सबसे पहले देखो 46,000 क्या है वो ब्याज में लिया तो मतलब ये मूल धन है तो पी बराबर कितना है 46,885 पी हो गया और दर कितना है 8% समय दिया है क्या है नहीं तो हमें क्या निकालना है समय को निकालना है तो समय को बाद में लिखते हैं तो ये दर हो गया है क्या हमारे पास मिस्रधन है तो देख लेते हैं मिस्रधन यहाँ पे ब्याज दिया हुआ है तो ब्याज है कितना दिया है ब्याज पांच हजार आठ सो तीरपन रुपे तो यह ब्याज है और यह मूल धन है दोनों को जोड़ दें तो मिस्रधन निकल जागा तो मिस्रधन कितना है 46,875 प्लस 5,830 तो दोनों को जोड़ते हैं तो मान आ रहा है 52,728 रुपे तो मिस्रधन कितना निकल गया इतने रुपे यह मिस्रधन है तो हमें निकालना क्या है हमें निकालना है टाइम समय तो समय कितना वरसे यह निकालना है तो सुत्र में महा रख देते हैं तो सुत्र है A बरावर P 1 प्लस R अपान T अब यहां पर देखो थोड़ा समय है यहां पर आधा कुछ चीज भूल चुका हूँ है तो उसको देख लेते हैं तो यहां पर कहा गया है कि अधवारसी गरना अधवारसी गरना तो कैसे निकालते हैं तो यह 8 प्रतीसात है ठीक है प्रतीसात है तो समय के साथ ही यह डिवा तो इसके लिए आपको प्रस्ण कर्मांग 6 को देखना होगा जो पहले पार्ट में है उसको अगर आप देखते हो तो यह आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा ठीक है तो यह 4 हो गया 6 मही गढ़ना में कि हम साल में दो बार पटाएंगे हर 6 महीन में पटाएंगे तो कि इसलिए 2 से इसको 8 प्रतिसत को डिवाइड कर दे तो कितना आगे 4 प्रतिसत ठीक अब यहाँ पे माल रखते हैं 52,728 और मुल्धन है 46,876 यह सारी 75 प्लस 1 प्लस आर का माल कितना है 4 प्रतिसत और यह 100 बाकी चीज़ साइड में देखते हैं तो यह हो गया 52,728 बटा और यह वाला जितिरिया गुड़ा के रूप में कहां पर आगा नीचे तो बटा 46,875 बराबर यहाँ पे बचा क्या यहाँ पे टी है ना सुत्रा में तो हमारे पास बचा 1 प्लस 4 अपान है 500 यह 10 और यह हो गया यहाँ पे अब यह देखो यह कड़ रहा है क्रोकर है तो इसको कर रहा है तो इसको कार दाएं 50 तो पास से कर रहा है तो आप इसको कार सकते हैं अब पांसे ने, तीन से गटेगा, तो तीन से गट रहा है, तो ये आ रहा है, 3 सथosse, तीन सक्ये 12 आर ये हो गया, 3 x 3, 3 5 15, 3 6 18, 3 2 6, 3 5 15, यह कड़ी गया, तिन से, दोनों 3 से डिवाइड हो गया, डिवाइड होने पाद यह माना है, यहाँ पर क्या है, 1 प्लस, 4 अपान 100, और यह T, अब इसको देखो, यह वाला मान कितने है, 25 गुरित, 25 गुरित, 25, जैसे इस से पहले वाले प्रस्न को बन आया थे न, वैसे यह भी मान दिखाए दे रहा है, तो मतलब यह क्या है, 26 बटे 25 का 3 गात, इसको ऐसे लिख सकते हैं, 1 प्लस, 4 अपान 100, और यह हो गया, T, ठीक है, अंदर को भी कर लेते हैं, 26 बटे 25, बटे 3, इसको कर लेते हैं, 4 एकम, 4 पचीसां, तो यह भी हो गया, 26 20 बटे 25, और यह T, अब यहाँ पर देखो, दोनों का अधार बराबर है, अधार मतलब, दोनों का अधार यह जो है, अधार रासी, अधार रासी बराबर है, यह घात रासी है, तो दोनों का अधार बराबर है, तो अधार बराबर मतलब, यह दोनों क्या होगा है, कड़ी है तो बचे हमारे पास क्या, तीन और T, तो यहाँ पे लिखो 3 बराबर T, तो समय कितना आ गया, यहाँ पे लिखो 3 वर्स, T बराबर, मतलब समय जो है वाँ तीन वर्स है, यह क्या है आपको यही निकालना था है, यह आपका answer, तीन वर्स नहीं है, तीन च्हा माही पटा रहे हैं तो ये तीन च्हा माही है च्हा माही ठीक है तीन च्हा माही कह सकते हो क्यों कि क्यों ये तीन च्हा माही है क्यों कि भई यहाँ पर देखो न हमने काड दिया है काडने के बाद क्या है ये हर माह में एक साल में दो बार पटा रहा है तो चार प्रतीसत के हिसाब से इसको हमने हल किया तो ये तीन शह माही को कैसे लिख सकते हैं तीन शह माही को अगर दो से डिवाइट करेंगे इसी को यहां पर मैं बता रहा हूँ तीन को दो से साल में हम दो बार पटाते हैं तो वर्स निकाल जाएगा तो दो, एकम दो, एक बार और कितना सेज बचा एक और दो इसे इस तरह से लिखते हैं तो एक सही एक बटे मतलब यह 0.5 वर्स वो तीन शमाही पटाता है लेर वर्ष में तीन बार वो पटा रहा था तो ठीक है ये इस प्रकार से 16 भी खतम हो गया अब प्रस्ण करबांग 17 है 17 जो है इसमें आपको सधान ब्याज निकालना है और चक्रवधी ब्याज निकालना है और दोनों का अंतर करना है मतलब चक्रवधी ब्याज के साथ माइनस करना है कि आपको सधान ब्याज को उसके बाद बराबर करके 40 को लिखके आपको एंसर लाना है तो इससे लिलेटेड हमने प्रस्ण जो प्रस्ण करबांग 4 थे उसको हम लोगों ने बनाया था है तो ऐसी ही बनेगा बस लास्ट में आपको थोड़ा सा अंतर निकालना है उसको आपको खुद थोड़ा सा बना के देख लेना है ठीक है तो ये भी प्रस्णावाली पूरा खताम